Divya Bihar. तो आज हम पररी गांव में नीरज जी से जो बात करने आए हैं, इनके जो समस्या है काफ़ी दिन से एक समस्या है जो थाना पुलिस जो कोर्ट कचहरी के मामले में नजर आया। तो ऐसे ही मामले को छानबीन करने के लिए मैं इनसे आज बात करूंगा कि आखिर समस्या क्या है इनके साथ, क्या रही है समस्या, जो घर परिवार की या कुछ बात जो विवाद है, तो इनकी क्या समस्या है। तो क्या समस्या है सर, आप बताइए। मेरे चैनल का पता पहले तो बहुत बहुत स्वागत है, बताइए क्या समस्या है। माइक छोड़ दीजिए।
पहला तो मेरी समस्या यही है कि मेरी सौतेली माँ है, ठीक है। उसके बाद सौतेली माँ ऐसे हमको कर के रखी है कि जो हम ना ज़िंदा रहने लायक हैं ना हम मुर्दा लायक हैं, ठीक है। अगर जो हमने भारी भूल किया कि जो बॉम्बे में गुजरात में कंपनी खोल करके वहाँ भी मरवाने की साजिश किया गया। और दूसरी बात कि 2005 से मेरे ऊपर जो बिहटा थाना प्रशासन को पैसा दे करके कांड के ऊपर कांड झूठा मुकदमा दर्ज किया गया है।
क्या मुकदमा मुकदमा था आपके ऊपर?
मेरे ऊपर मुकदमा था कि हर वर्ष चैन का चोरी, मोबाइल का चोरी, ठीक है, मारपीट, गुंडागर्दी, मतलब इत्यादि जो भी हो, सो मतलब ये हमारे ऊपर 2005 से ही किए हुए हैं, जो बिहटा थाना में दर्ज है कांड, ठीक है। मैं डीएसपी साहब को भी आवेदन दिया था, मगर उसको आवेदन मुखिया ने खा गया, हाँ, नहीं मुखिया आया था जांच के लिए, मगर वो मुखिया खा गया और डीएसपी साहब जा कर के चुपचाप बैठ गए, ठीक है।
खारिज कर दिया। तो इनमें कौन सा बड़ा हस्ती का नाम आप दे रहे हैं? कोई किस बड़ा हस्ती के, आखिर कोई बड़ा हस्ती होगा तभी तो ये कांड होता होगा ना।
वही अनिल सिंह एक है बिहार शरीफ का, जो काजी चक उसका मकान है, जो अभी भी उसके रुतबा पे बोकारो में सेक्टर बारह ए में रहते हैं, उसी का ये रुतबा है और उन्हीं का ये दबदबा है कि जो हम ज़िंदा न रहें।
तो इनके जान से मारने की साजिश की गई थी और कई बार जेल जा चुके हैं नीरज जी। तो ये इंसाफ के लिए हर जगह जो दर दर भटक रहे हैं, तो ऐसे में कब मिलेगा इंसाफ? आप देख रहे हैं Divya Bihar रोहित कुमार।